नमस्ते बच्चों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं व्याकरण के तहत शब्द विचार का, शब्द का दूसरा भेद उत्पत्ति के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर शब्द भेद। तो उत्पत्ति के आधार पर हिंदी शब्द को चार भागों में बांटा गया है, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। अब आइए देखिए तत्सम शब्द किसे कहते हैं। तत्सम शब्द तत् तथा सम शब्दों से मिलकर बना है। तत् का अर्थ है उसके, अर्थात संस्कृत के, तथा सम का अर्थ है समान, यानी संस्कृत भाषा के समान। तो संस्कृत भाषा के मूल शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त होते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं, जैसे कर्ण, सूर्य, रात्रि, चंद्र, अग्नि आदि। दूसरा है तद्भव शब्द। तद्भव शब्द तद तथा भव, तद तथा भव शब्दों से मिलकर बना है। तद का अर्थ है उससे तथा भव का अर्थ है उत्पन्न या होने वाला, अर्थात उससे, संस्कृत से बनने वाला। संस्कृत भाषा के अनेक शब्द हिंदी में परिवर्तित रूप में प्रयुक्त होते हैं। ऐसे शब्दों को तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे तत्सम है कर्ण, इसका बदला हुआ रूप कान। तत्सम सूर्य, बदला हुआ रूप सूरज। इसी प्रकार से रात्रि से रात, दुग्ध से दूध आदि। इसके अलावे कुछ तत्सम और तद्भव शब्दों के उदाहरण इस प्रकार हैं। आइए, देशज शब्द। देश के विभिन्न भागों में प्रचलित जो शब्द हिंदी में अपना लिए गए हैं और उन्हें हिंदी शब्द के रूप में मान्यता दी गई है, वे देशज शब्द कहलाते हैं। जैसे गाड़ी, टमटम, झरोखा, लोटा इत्यादि। विदेशज शब्द। विदेशी भाषाओं के प्रचलित शब्द जो हिंदी में आत्मसात कर लिए गए हैं और उन्हें अपनी भाषा के व्याकरण के आधार पर ही लिखते पढ़ते हैं, उन्हीं को विदेशज शब्द कहा जाता है। इसमें सबसे अधिक संख्या अंग्रेजी शब्दों की है। जैसे अंग्रेजी में लालटेन, lamp, car, college, master, table, pen, doctor इत्यादि। फारसी शब्द जिंदगी, जमीन, चश्मा, शीशा, शहद, शादी, खून इत्यादि। उसी तरह से अरबी शब्द के भी कुछ उदाहरण हैं, औरत, कलम, शतरंज, जुर्माना, खत आदि। पुर्तगाली शब्द गमला, गोभी, बाल्टी, पादरी आदि। यानी कि ये सब शब्द जो हैं हिंदी में इस तरह से आकर के मिल गए हैं और हिंदी में इस तरह से उनका प्रयोग होता है कि लगता है जैसे कि वह हिंदी का ही शब्द हो। अब आइए जानते हैं अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं।
सार्थक शब्द, निरर्थक शब्द। अब सार्थक शब्द क्या है? तो जिन शब्दों का कोई निश्चित अर्थ होता है उन्हें सार्थक शब्द कहते हैं, जैसे जल, भोजन, कपड़ा आदि। अब है निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का कोई निश्चित अर्थ नहीं होता है उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं, जैसे रघ, मकल, यारिची आदि। अब आइए जानते हैं प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं। तो प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी शब्द, अविकारी शब्द। अब देखिए विकारी शब्द किसे कहते हैं। जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण विकार या परिवर्तन हो जाता है उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। ये शब्द चार प्रकार के हैं, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया तथा विशेषण। संज्ञा में देखिए लड़का, तो लड़का का रूप बदल के लड़के भी होता है, लड़कों भी होता है, इसलिए इसमें विकार उत्पन्न हुआ, शब्द में, मूल शब्द में परिवर्तन हुआ। उसी तरह सर्वनाम में मैं का मेरा भी, मुझे भी और मुझको भी। विशेषण छोटा, छोटी, ऊंचा, ऊंचा, ऊंचे। क्रिया जाता है, जाते हैं, जाते थे इत्यादि। अब आइए अविकारी शब्द। ऐसे शब्द जिनको वाक्य में प्रयोग करने पर लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। प्रमुख अविकारी शब्द चार हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। क्रिया विशेषण शब्द देखिए कौन कौन से होते हैं, जैसे तेज, शीघ्र, धीरे आदि। इन शब्दों में कोई बदलाव नहीं आता है। संबंध बोधक के बाद, के साथ, के पहले आदि। समुच्चय बोधक और, अथवा, किंतु, परंतु आदि। विस्मयादि बोधक अरे, वाह, ओह आदि।